आपके पास realme 12 series का कोई भी फ़ोन है तो यहाँ पे आप वर्ल्ड क्लॉक की सेटिंग कैसे कर सकते हैं।
Hotspot data usage समझ में आया?
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं स्क्रीन पे मैंने dual clock set किया हुआ है, ठीक है।
इसी में आ जाएगा।
Dual clock अगर आपको नहीं चाहिए तो यहाँ पे आप आ, पहले इसको बंद कर देंगे, ठीक है।
ठीक है, एक तो डिवाइस को कनेक्ट करके रख लेना।
अभी तो फ़िलहाल के लिए मैं ये बंद कर देती हूँ dual clock यहाँ से। अब यहाँ पे सिंगल क्लॉक बच गई।
नो
अब वर्ल्ड क्लॉक सेट करने के लिए आप यहाँ पे इसको क्लिक करके रिमूव कर लेंगे पहले, और स्क्रीन पे टच एंड होल्ड करके रखेंगे।
कनेक्टेड, इसी सिर्फ इंक्लूड हो गए टाइमिंग चीज कराओगे, समझ में आया?
यहाँ पे विजिट के ऑप्शन पे क्लिक कर लेंगे, स्लाइड कर लेंगे और वर्ल्ड क्लॉक पे क्लिक कर लेंगे।
डिवाइसेस, कनेक्टेड डिवाइसेस है ना, न्यू कनेक्टेड डिवाइस ठीक है ना।
वर्ल्ड क्लॉक ऐसा दिख जाएगा आपको, ठीक है।
इसमें
Tap to add world clock पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे आपको कहाँ कहाँ का टाइम सेट करना है, जैसे अबू धाबी का कर लिया एक, एक तो आपका दिखा ही रहा है छः बज के अड़तीस मिनट हो रहा है यहाँ पे।
मैनेज हॉटस्पॉट, ठीक है,
अबू धाबी में क्या हो रहा है, पाँच बज के आठ मिनट।
हॉटस्पॉट कनेक्टेड डिवाइसेस सेलेक्ट में हो गया।
प्लस पे जाएंगे और भी यहाँ पे आ, सेट कर लेंगे, जैसे बीजिंग का कर लिया, ठीक है।
तीसरा
फिर से प्लस पे जाएंगे और कहीं का करना है,
हॉटस्पॉट डेटा सेविंग, समझ में आया? अभी
हम्म,
यहाँ पे ये सेट कर लिया।
डेटा सेविंग में क्या करना है तुमको,
डेटा लिमिट लगानी है।
टू पॉइंट फाइव जी कर लेना है,
ठीक है, एक
तो इसी तरह से आप काफ़ी सारे टाइम जोन जो है अपनी स्क्रीन पे सेट कर सकते हैं।
ठीक है।
टू पॉइंट फोर
हाँ ओके। तीसरा
ये सेट हो गया है। और यहाँ पे अगर इसको और भी एडिट करना है तो यहाँ पे आप क्या करेंगे, प्लस पे जाएंगे।
इंक्रीज
तो किसी का हटाना है तो इसके लिए आपको क्या करना है, क्लॉक के ऑप्शन पे जाना है।
हॉटस्पॉट स्पीड,
वर्ल्ड क्लॉक पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं ये तीनों चारों आपने टाइम जोन सेट किए हुए हैं।
बता रहा हूँ, आज के पीरियड पे भी किया जाता है, आप समझे।
कोई एक हटाना है तो आप इसको सेलेक्ट करके रखेंगे और यहाँ पे आप रिमूव कर देंगे।
इंक्रीज हॉटस्पॉट स्पीड,
एक हट गया, बाकी जो बचेंगे वो आपकी स्क्रीन पे दिखेंगे। ज़्यादा ज़्यादा आप चार लगा सकते हैं, चार से ज़्यादा नहीं दिखेंगे यहाँ पे।
check five G hotspot,
और यहाँ से भी जाके आप प्लस पे जाके डायरेक्टली लगा सकते हैं कोई और।
समझ में आया?
तो यहाँ पे आपको अनलिमिटेड देखने को मिल जाएंगे, काफ़ी सारे ऐड ऑन कर सकते हैं।
चेंज AP
बाकी स्क्रीन पे आपको चार से ज़्यादा नहीं दिखेंगे,
बैंड, ठीक है,
share hotspot five G
ठीक है। ऐसे करके आप टाइम जोन सेट कर सकते हैं और रिमूव कर सकते हैं,
शो हॉटस्पॉट
five G.
देख सकते हैं। और नॉर्मल क्लॉक करने के लिए आप विजिट पे जाके अपना वाला क्लॉक सेट कर लेंगे।
five G बैंड ये है ना, स्पेलिंग देख लेना बैंडविड्थ का।
मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।